सभी को राम राम, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप लोग सही होंगे। मैं बिल्कुल सही हूँ, अच्छा हूँ आप लोगों को दुआ से। तो आज नया वीडियो लेके आप लोगों के सामने हाजिर हुआ। ये कबूतरबाजी का मैं समझता हूँ मेन पार्ट है, वो है Deworming. Deworming कैसे किया जाए कबूतर और क्यों करना ज़रूरी होता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो जो मेरा वीडियो देख रहे हैं नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऑल बटन सेट कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो आपके पास पहुंच पाए। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और ये यूज़ करके उसके बाद आप लोग कमेंट कीजिएगा ये काम किया कि नहीं किया। तो पहले आता हूँ Deworming. Deworming होता क्या है? तो Deworming जैसा कीड़ा होता है, कीड़ा पेट के अंदर कीड़ा होता है, वो निकालने से वर्म्स हो जाता है, उसको कैसे निकाला जाए उसको ही Deworming बोलता है तरीका। तो इसमें बहुत सारा चीज़, बहुत सारा मेडिसिन चाहिए। सिर्फ बहुत सारा आदमी सिर्फ albumar ए, एल्बेंडाजोल इसका ही दवा यूज़ करके छोड़ देता है, लेकिन मैं समझता हूँ वो गलत है। तो जो मैं करता हूँ, जैसे मैं Deworming करता हूँ, वो तरीका आप लोगों को बता रहा हूँ। तो पहले आप नोट कर लीजिए, ठीक है, नोट कर लीजिए। पहले लीवर चाहिए, liv 52 ह्यूमन दवा दुकान से मिलेगा, liv 52 हिमालय कंपनी का। उसका पिक्चर अभी मेरे पास अभी भी नहीं है, मैं बाद में डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। और वो नहीं मिला तो आप दवा दुकान से, जो पशु पक्षी का दवा दुकान है, पशु पक्षी का दवा दुकान जो है वेटरनरी शॉप, उधर से आपको liv 52 मिल जाएगा वेटरनरी का, वो भी ले सकते हैं। तो मैं बस समझाने के लिए आप लोगों को बोल रहा हूँ, पकड़ के चलिए ये liv 52 है, ठीक है, ये liv 52 है। तो कैसे देना है, पकड़ के चलिए एक तारीख आपको Deworming करना है, एक तारीख, ठीक है। उससे चार दिन पहले आप पीछे चला जाइए, ठीक है, सताईस, अट्ठाईस, ट्वेंटी नाइन, थर्टी, ठीक है। तो सत्ताईस, अट्ठाईस liv 52, ठीक है, एक लीटर पानी में पाँच एम एल सुबह शाम, सुबह दोपहर शाम, ठीक है, तीन दफ़ा आप पानी में मिक्स करके कबूतर को दीजिए। सादा पानी मत दीजिए, पानी के साथ ये दवा मिक्स करके दीजिए। और दो घंटा के ज़्यादा वो पानी यूज़ नहीं करने का, कबूतर को फेंक दीजिए, फिर बाद में फिर नया बनाइए, ठीक है। पहले दो दिन सत्ताईस अट्ठाईस हो गया, अभी ट्वेंटी नाइन, उनतीस और तीस वही चीज़ देना है liv 52, साथ में एक लीटर पानी में ये darolac प्रोबायोटिक ठीक है। ये एक लीटर पानी में एक ग्राम। अब अगर दो लीटर पानी यूज़ करते हैं कबूतर को तो ये पूरा सैचेट दे दीजिए, ठीक है। तो ये अट्ठाईस उनतीस हो गया, तो सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, ठीक है। liv 52 चार दिन लगातार और उनतीस तीस एक प्रोबायोटिक उसके साथ ऐड करना है, चार दिन हो गया। अभी एक तारीख आने वाला है, Deworming करना है। उनतीस तक कबूतर को छोड़ के उड़ा के जो भी कर सकते हैं, लेकिन उनतीस तारीख के बाद से तीस तारीख से और कबूतर नेट के बाहर नहीं उड़ाए आप लोग, रेस्ट दीजिए उनको, ठीक है। अभी तीस तारीख शाम को थोड़ा जल्दी, आधा घंटा एक घंटा जल्दी कबूतर को खिलाइए और थोड़ा सा कम खिला दीजिए, ठीक है। एट्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट ऐसे खिलाइए, पेट भर के मत खिलाइए। और रात में दस बजे के करीब बीस बीस एम एल पानी उसको सादा पानी सिरिंज करके पिला दीजिए, ठीक है। सुबह तक उनका पोटा साफ होना चाहिए, खुराक पच जाना चाहिए। अभी सुबह छः बजे के सात बजे के अंदर, ठीक है। ये albumar, ये एल्बेंडाजोल है, albumar, ये आप आ, मेडिकल से नहीं मिलेगा, आपका वेटरनरी शॉप से मिलेगा। ये फीडबैक कंपनी का है, बहुत अच्छा कंपनी का है, आपका वेटरनरी शॉप से मिलेगा, जिधर से पशु पक्षी का दवा दुकान है उधर से मिलेगा, ये ले लीजिए, ठीक है। तो ये तीस एम एल का है, ये करीबन करीबन पचास कबूतर का हो जाएगा, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको क्या करना है वो मैं बता रहा हूँ। पकड़ के चलिए दस कबूतर के लिए आपको करना है, दस कबूतर के लिए मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। ये देखिए पचास एम एल पानी लिया, दस एम एल दस कबूतर के लिए, मतलब पाँच पाँच एम एल, ठीक है। तो पाँच पाँच एम एल ऐसा एक ऐसा एक बाटी ले लीजिएगा, ऐसा एक पानी पाँच एम एल करके मिकदार पे इसमें दे दीजिए, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा थोड़ा सा शुगर, ठीक है, थोड़ा सा चीनी बोलते हैं इसको, थोड़ा सा चीनी इसमें डाल लीजिए। इसको अच्छी तरह से मिक्स्ड करके थोड़ा सा आप टेस्ट करके देखना कि थोड़ा सा मीठा मीठा हुआ, थोड़ा सा होना चाहिए, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और थोड़ा चाहिए तो और दीजिए, नहीं तो इसमें ही हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा मीठा होना चाहिए। ये क्यों देना पड़ता है, कबूतर एम्प्टी स्टमक में मैं करता हूँ, बहुत आदमी भरा पेट में भी करता है, वो अलग बात है, लेकिन मैं एम्प्टी स्टमक में करना पसंद करता हूँ Deworming, ठीक है। तो कबूतर का खुराक पच गया, आपने कम खुराक दिया, पानी दिया रात में, सुबह तक पोटा साफ हो गया। अभी एम्प्टी स्टमक है। अभी जब ये मीठा पानी जाएगा उसके अंदर तो वो कीड़ा जो वर्म्स होता है वो खाने के लिए बाहर आएगा।
तो उस टाइम वो अटैक हो जाएगा। तो इसके साथ ये albumar, इसके साथ albumar 4 बूंद एक कबूतर के लिए, बड़ा कबूतर के लिए 4 बूंद ऐसा एक ले लीजिए, इसमें उठा के 4 बूंद एक एक कबूतर के, तो 10 कबूतर के लिए कितना होगा, 40 बूंद इसमें डाल दीजिए, ठीक है। और छोटा कबूतर के लिए 3 बूंद, ठीक है। और एक चीज़ एक मैं बताते चलूँ, जोड़े वाले कबूतर जो प्रेग्नेंट है, अंडे देने वाले हैं, उस कबूतर को नहीं करवाइएगा, ठीक है। ये करने के बाद जोड़ा बिठाइए, प्रेग्नेंट को नहीं कीजिएगा तो परेशानी हो सकता है, अंडा देना बंद कर सकता है, ठीक है। तो 40 बूंद मैंने इससे उठा के इधर डाल दिया, डाल के अच्छे से मिक्स करे। उसके बाद मैंने ये सिरिंज करके 5 एम एल करके उठा के, ऐसे उठा के, अकेला हूँ इसलिए नहीं हो पा रहा है, आप लोग को समझ में कोई दिक्कत नहीं होगा तो नहीं हो रहा है होगा, तो 5 एम एल करके पार कबूतर को पकड़ के खिला दीजिए, ठीक है। सुबह 6 से 7 बजे के अंदर। अभी उसको रोक दीजिए, अभी उसको कुछ नहीं, कोई छेड़खानी, कोई पानी, कोई खाना, कुछ नहीं। 12 बजे 1 बजे तक उसको ऐसे ही रहने दीजिए। 12 बजे 1 बजे बाद उसको छोड़ के सिर्फ सादा पानी दीजिए। और ध्यान रखिएगा, 30 तारीख से 5 तारीख तक कबूतर नेट के बाहर या कबूतर को उड़ाना नहीं, क्योंकि उस टाइम कबूतर थोड़ा सा थकान महसूस करेगा, उस टाइम रेस्ट दीजिए। तो ये हो गया, 1 तारीख Deworming कर दिया, अभी हो गया। अभी 2 तारीख, 2 तारीख सुबह, फिर 2 तारीख, 3 तारीख, 4 तारीख, 3 दिन लगातार फिर वही liv 52 5 एम एल 1 लीटर पानी में और ये darolac सैचेट 3 दिन लगातार सुबह दोपहर शाम 3 दिन लगातार देना है। और 1 तारीख आपने Deworming किया, 2 तारीख ये पानी देने के बाद, सुबह देने के बाद दोपहर में नहाने दीजिए कबूतर को, ठीक है। कबूतर को नहाना दीजिए, सुकून से नहाएगा, उसको सुकून मिलेगा। तो ये हो गया। फिर 3 दिन Deworming के बाद 3 दिन, 2 तारीख, 3 तारीख, 4 तारीख, 5 तारीख नॉर्मल पानी दीजिए, नॉर्मल सादा पानी दीजिए 5 तारीख। 6 तारीख, 7 तारीख और 8 तारीख, 6 तारीख, 7 तारीख और 8 तारीख आप, मैं पहले दिखा देता हूँ। ह्यूमन मेडिसिन, ये कैल्शियम है, आपको इंसान का दवा दुकान से मिलेगा, और ये मल्टीविटामिन है ए टू जेड। ये दोनों आप 1 लीटर पानी में 5-5 एम एल करके दे के 3 दिन लगातार यूज़ कीजिए, ठीक है। अगर ये नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप वेटरनरी यूज़, यूज़, वेटरनरी दवा यूज़ कीजिए। ये vimeral मल्टीविटामिन है विटबैक कंपनी का। इसके साथ आप asthovet use use कर सकते हैं, कैल्शियम, ठीक है, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। लगातार तीन दिन देना है तो आपका कोर्स कंप्लीट हो चुका है। अभी धीरे धीरे कबूतर को बाहर करना स्टार्ट करें, कोई परेशानी नहीं है। तीन महीना अंतर Deworming करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो चार महीना अंतर कीजिए, साल में तीन बार ज़रूर ज़रूर कीजिए। इसमें बहुत सारा बीमारी से बच जाता है कबूतर, बहुत सारा बीमारी, खाने में अच्छा होता है, बॉडी फिटनेस भी सही रहता है, और जो खाना आप खिला रहा है वो उसका शरीर में जाएगा, नहीं तो सारा कीड़ा वो खा लेगा, ठीक है। तो यही है। फिर एक बार मैं बताता चलूँ, पहले सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस, चार दिन के अंदर दो दिन सिर्फ liv 52 देना है और दो दिन liv 52 के साथ ये darolac सैचेट देना है, ठीक है। चार दिन हो गया। अभी एक तारीख सुबह इसको देना है, तीस तारीख थोड़ा जल्दी खिलाना है कबूतर को, रात को बीस बीस एम एल पानी दे देना है ताकि पोटा सुबह तक साफ हो जाए। सुबह ये albumar ये वेटरनरी शॉप से आपको मिलेगा, इसको पानी के साथ पाँच एम एल पानी के साथ थोड़ा शुगर डाल के मिक्स करके, ये शुगर है थोड़ा मिक्स करके आप एक एक कबूतर को चार बूंद हिसाब करके दीजिए, छोटा कबूतर को तीन बूंद दीजिए, देके पाँच पाँच एम एल खिला दीजिए। हो गया एक तारीख, छः घंटा ऐसे पड़ा रहने दीजिए, उसके बाद सादा पानी दीजिए। अभी दो तारीख सुबह से दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, फिर liv 52 और darolac तीन दिन लगातार देना है। सुबह पानी दीजिए, पीने के बाद फिर नहाने दीजिए। हो गया दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख हो गया। पाँच तारीख नॉर्मल पानी दीजिए। छः सात आठ तीन दिन मल्टीविटामिन और कैल्शियम एक साथ दीजिए, उसको ताकत आएगा। उसके बाद धीरे धीरे कबूतर को बाहर छोड़िए। प्रेग्नेंट कबूतर को नहीं देना, मादिन कबूतर को नहीं देना, बार बार मैं बता रहा हूँ, नहीं तो वो कबूतर अंडा देना बंद कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को Deworming का progress मैं समझा पाया। आज तक इतना ही। जो जो मेरा चैनल पे नया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों के पास से बहुत हौसला मिल रहा है, बहुत पसंद कर रहे हैं आप लोग, कमेंट में बता रहे हैं। मैं धीरे धीरे सभी का कमेंट देख रहा हूँ और उसके ऊपर आधार पे मैं वीडियो बनाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो आज तक इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा लगा होगा और आप लोग यूज़ कीजिए। यूज़ करने के बाद कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये काम किया कि नहीं किया। हंड्रेड परसेंट काम करेगा। मैं खुद यूज़ करता हूँ और सारा दवा मेरे पास है, आप समझ भी सकते हैं कि मैं ये खुद यूज़ करता हूँ। आपको बहुत फ़ायदेमंद होगा। और साल में चार बार नहीं हुआ तो तीन बार Deworming करना बहुत ज़रूरी पड़ता है।
तो आज तक इतना ही। सभी को राम राम, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। इस तरह पैर देते रहिए और मैं आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लेके आ पाऊँ। Thank you so much all of you.